नमस्कार दोस्तों सौकत है आपका इस्टेटी फॉर सिविल सर्पसेज में फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर लिए और और नोटिफिकेशन को जरूर ओन कर लेना हमारा फ्री वाला टेलिग्राम ये वालोगर जरूर से जरूर जोईन कर लिजेगा दोस्तों हिस्ट्री को रिवाइज करने के इस क्रम में इस समय हम 6th century BCE का जो political map है उसको देख रहे थे और map कैसा है ये description के माध्यम से दिया गया map है इसमें हम जो Indian history है उसकी political situation को देख रहे थे और इस क्रम में यहाँ पर जो चित्र आप देख रहे हैं ये असल में एक box है और इसमें evidences के तोर पर दिखाया गया है देख लीजे the evidences of existence of lot of republics is found during buddh period देवर as follow मतलब जो प्रमुक गर्तंत्र बुद्ध के समय में होते थे गर्तंत्रिक व्योस था उस समय काफी प्रशलित थी आपने देखा है कि लिच्छवी जो था ये दुनिया का पहला republic दिखाई देता है यानि दुनिया में पहला जो first republican state है उसको इस्थापित करने का श्रे ये हमारे देश के पास यहाँ पर कुछ और कुल मिलाकर इनकी संख्या 10 है इन रिपब्लिकों का नाम दिया हुआ है सबसे पहले है शाक्य आफ कपिलवस्तु यहाँ की गौतम बुद्ध खुद थे शाक की गड़राजी के जो मुखिया थे शुद्धोधन उनी की ये बेटे थे इसके पास जो अगले है वो कौन से है ये है भग आफ भग कौन ये वहाँ के शाषकों का जो नाम है और जो सुमजुमार परवत के भग थे इनका जो छेतर है ये मिरजापुर का जो चुनार्थ वाला इलाका है वहाँ पर आता है इसके अलामा अलकप के बुली बुली आफ अलकप ये जो थे इनका एरिया अगर आप देखिएगा तो बिहार पुरा एक प्रदेश है आप जानते ही है उसमें शाहबाद, आरा और मुजफरपुर शाहबाद, आरा और मुजफरपुर ये जो एरिया है ये बुलीों के छेतर में आता था इसके बाद केशपुत्त के जो कलाम थे उनका नाम आता है यहाँ आप देख रहे हैं एक्रम में चौथे वाले कलाम आफ केशपुत्त तो इनका जो छेत्र है यह कोशल के पस्चिम में जो सुल्तानपुर और बलियां वाला पोर्शन है उसमें आता है इसके बाद राम ग्राम इनका एरिया पढ़रोना में आएगा, ये भी कुशिनगर में ही है, वहाँ पढ़रोना वाला जो छेत्र है, वो इनके दाइरे में आता था, इसके बाद पिपलीवन के मोरिये थे, इनका गोरगपुर जिले में ही था, एरिया, इसके बाद वैशाली के लिच्छवी थे, ये पहले रिपब्लिक के तोर पर उभरते हैं, और बुद्ध काल का ये सबसे बड़ा गड़ राज्य था, मतलब इनका जो एरिया था, ये सबसे व्यापक था, मिधिला के जो विदेये थे, ये बिहार का जो भागलपुर और दर्भंगा जिला है, वो एरिया इनके राज्य के अधीन आता है, तो इतना हमने देखा, कुल मिलाकर उनकी संख्या कितनी है, दस है, इन्हें आप बॉक्स के माध्यम से यहाँ एक एक करके देख रहे हैं, इसमें से कुछ जो है, वो महावीर स्वामी और बुद्ध से डारेक्ट जुड़े हुए हैं, और कुछ जो है वो इ एक ड्रामा बुक है, मतलब नाटक है और नाटक कैसा है, संस्कृत काववे के माध्यम से उसको दर्शाय गया है, भास जो थे बहुत बड़े, पोएट थे, और इसमें है गया, तो इसमें वट्स के राजा है उदैन, और अवंती के राजा की बेटी है, अवंती का उस समें उदैन मत समझ लीजेगा, उदैन जो है, वो हर्यक डैनस्टी से बिलॉंग करता है, जो उदैन था वट्स का राजा, ये प्रद्योत के यहां बंदी था, उसके कारागार में कैद था, और उस कंडिशन में उसकी बेटी, यानि प्रद्योत की बेटी, वासो दत्ता से इसकी मुलाकात होती है, और दोनों की बीच में जो प्रेम है, वो इस थापित हो जाता है, और उसके बाद क्या होता है, पूरा घटन ग्रम यहां भास में लिखा है, उसे आप देख भी रहे, और किताब का नाम याद रखिएगा, ये ड्रामा बुक है, स्वपन वासो दत्ता, आ और वैशाली नाम कहां से आया है, तो ये वैशाली नाम आया है राजा विशाल से, यहां का जो राजा था उसका नाम विशाला या विशाल था, और इसका जिक्र महाभारत में भी मिलता है, मतलब महाभारत इरा जो है, उसमें भी इसका उलेक प्राप्त होता है, वैशाली जो है ये great Buddhist pilgrimage state भी है मतलब इस्थान है और इसके अनावा Lord महावीर का ये birthplace भी है ये भी आप जानते हैं जो कुंडगराम इस्थान है मतलब कुंडगराम नाम का जगह है वहाँ पर ये वर्दमान यानि महावीर का जन्म होता है तो इस प्रकार से ये दोनों के लिए पवित् में फ्लोरिष्ट होनी की बात कहीं गई है और actual founder जो इस empire का था वो king बिम्बिसार था approximately 544-492 century BCE की बात की जा रही है मतलब ये समय कौन सा है 544 से लेकर 492 इसापुरु की बात हो रही है ये सम्मद रखता था हर्यक राजवंज से और बिम्बिसार मगद को इस थापित करने वाला राजा नहीं था मगद को फैलाने वाला राजा था मगद में new बनाने का काम foundation तैयार करने का काम इसने किया और इसी वज़े से इसे मगद डैनिस्टी का वास्तविक संस्थापक कह जाता है हाला कि इसका संबंद हर्यक राजवंज से था और इन से पहले मगद जो छेत्र था ये पहले भी शक्तिशाली था जो महाभारत का दौर है उसमें इसका नाम नहीं आता है मतलब ये जो बिम्बिसार है या इसके बाद वाले जो उदैन और आजात शत्रू है इनका उलेक नहीं मिलता है वहाँ पर जरासंद या उनके जो पिता थे उनका उलेक प्राप्त होता है जरासंद के पिता का नाम ब्रहद्रत था और ब्रहद्रत से पहले यहाँ पर वसु का शाशुन था तो वसु के द्वारा यहाँ पर जो वन्ष स्थापित किया जाता है उसकी राजधानी गिरिवज रही रहती है लेकिन उस छेत्र को मगद के नाम से नहीं जानते उस छेत्र को वसुमती के नाम से जानते क्यों क्यों कि संस्थापक वसु थे और वसु का बेटा था ब्रिहदरत तो ब्रिहदरत के नाम पे चुकियू प्रतापी शाशक था तो उसके ना यह साथ कन्ष का विवा हुआ था और इसी के चलते जब कंस की हत्या भगवान श्री क्रिशन कर देते हैं तो स्लेकाव एक आप आप बटी चाहिए प्रतिषोध लेने के लिए ग्रस्पोरा राजने के लिए और जब बार बार रात अradasब करता है और जा पंट데्ठique आकर भगवान श्रीकृष्ण जो है एक नया नगर गुजरात में बसा लेते हैं द्वारिका और वहां पर शिफ्ट हो जाते हैं रातो रात तो जरासंद के आक्रमणों से कुछ समय के लिए रात मिल जाती है कुछ ही समय के लिए उसके बाद यह फिर खोज लेता है तो यह सब आपने देखा इसका मतलब यह है कि यह पहले से ही श्क्तिषाली थै और इनसे कोई भी टकराने की हिम्मत नहीं करता था तो हर्यक वंज से पहले यहां ब्रिहधरत वंज का रूल था और उसमें जरासंद का नाम आता है वसू के बार ब्रिहधरत उसके बाद जरासंद और अ इंपरर था और इसकी पुत्री का नाम था चेलना नाम अच्छा है चेलना इनका विवा हुआ था मगद के राजा बिम्बिसार के साथ और लिच्छवी वाउज वन आप दे क्लैन ऑफ यूनियन आफ वज्जी का हिस्सा था उसी का एक भाग था ये कुछ अलग नहीं था लेक कि संस्कृत व्याकरण के संदर्म में जाने जाते हैं संस्कृत व्याकरण को सूत्रबद करने और इकठा करके कंपाइलेशन के रूप में प्रकाशित करने का जो श्रेय है वो पाडिनी को दिया जाता है पाडिनी की जो रचना है अश्टा ध्याई उसमें ना सिर्फ संस्क पुश कलावती में होता है और पुश कलावती ये कहां पे है पुश कलावती इसका नाम रहता है ये गांधार में अश्टाध्याई is one of the earliest known grammar of Sanskrit मतलब संस्कृत व्याकरण का ये सबसे संभावतर मतलब संभावित तोर पे सबसे पहला ग्रंथ माना जाता है अश्टाध्याई क देख सकते हैं इसमें सब डिवाइड भी से किया गया है यानि जो चैप्टर से वह बहुत बड़े-बड़े हैं उनमें सब डिविजन किया गया है और ये जो पाडिनी है इन्होंने अपनी अश्टाध्याई नाम के किताब में 22 जनपदों या 22 महा जनपदों का उलेक किया है और उसमें से तीन महतुपूर्ड थे तीनों के नाम आपने पीछे भी देखे हैं कौन-कौन सा है तो मगद है कोशल है और वज्ट सा है ये उस समय पावरफुल थे इतना हमने देखा अब इसके बाद जो 16 महा जनपद है 6th century BCE के वर डिसक्राइब इन बुद्धिस टेक् जे कम से कम उतने तो यूपी में ही थे मतलब कुल बिलाकर कितने हैं 16 है उसमें से 8 के लगभग जो है वो यूपी में ही बिलॉंग करते हैं तो देखिए अंग है इसके बार मगद है काशी है कोशल है वज्जी है मल चेडी वच्स कुरू इसके बार पांचाल मत्स सूर सेन अश्मक, अवंती, गांधार और कमबोज ये है 16 महा जनपत जिसमें से की साउथ हिंडिया का सिर्फ एक मात्र कौन सा है ये अश्मक वाला है आगे चलते हैं The list of 16 महा जनपत is also found in Jain text भगवती सूत्र वही चीजें कही गई है The capital of Northern Panchal was Ahichatra and Kampilye was the capital of Southern Panchal मतलब Panchal जथा वो बड़ा राजे था तो उसके दो टुकड़े हो गये थे मतलब दो विभाजित राजे पैदा हो गये थे एक की जो राजधानी थी वो Ahichatra थी और दूसरी की राजधानी कामपिल्य थी और कामपिल्य वाले जो राजधानी थी वहाँ पे शाषन किसका था महाराज दुरुबत का शाषन था और इनी के जो बच्चे थे उसमें द्रौपदी और दृषिदुम्न का नाम आता है ये आपने देखा अब इसके बाद आगे चलते हैं हस्तिनापूर और इंद्रप्रस्त ये कुरु महाजनपत की राजधानिया थी इन्द्रप्रस्त का निर्माण बाद में होता है मतलब कुरु महाजनपत की जो शुरुवाती राजधानी थी वो हस्तिनापूरी थी कौरों और पांड़ों की बीच में जब डिस्प्यूट होता है विवाद होता है तो वहाँ पर राजधे के दो टुकडे भिश्म पितामा को करने पड़ते है मजबूरी में और जो जंगल वाला एरिया होता है वो शड़यत्र करके पांड़ों को दे रिया जाता है और जो अच्छा खासा बना बनाया नगरिय छेत्र होता है हस्तिनापूर वो कवरों की हिस्से में आता है अब जो जंगल होता है उसको खांड़ों प्रस्त कहा जाता है वहाँ पांड़ों अपना बढ़िया महलोल बनवाने के साथ साथ पूरा राज्य बना लेते हैं और फिर युद्ध होता है, तो अंतनी उधिष्टिर जब राजा बनते हैं, तो यहाँ दो राजधानिया होती है, एक तो हस्तिनापुर और दूसरी इंद्रप्रस्त, यह आपने देखा, अब इसके बाद कुछ और चीज़े हैं, यहाँ पर मतुरा जो है, यह सूरसेन की में कहा गया है, चंपा जो थी, अंग महा जनपत की, और अंग महा जनपत कोई बहुत शक्तिशाली नहीं था, यह छोटा सा राज्ये था, महा जनपत की जो बाद ही इसको मिल जाती है, यह कर्ड के अधीन था, अंग राज उसे इसलिए कहा जाता था, दूरियोधन ने अप इसका राज्या भिशेक करता है, और अंग नाम का यह हस्तिनापुर के अधीन राज्ये था, यह कर्ड के हिस्से में लगा देता है, और अंग की राजधानी चंपा को इसलिए बनाया जाता है, क्योंकि चंपा में ही कर्ड का बच्पन गुजरा था, उसके जो माता पिता, म मगत सामराज्य में मिला लिया जाता है, मगत यहां आसपास की जितने राज्ये हैं उन्हें मगरमच के समान निगलना शुरू कर देता है, मगत वास लोकेटेड इन इस वेस्ट, अंग से अगर मगत की लोकेशन देखी जाए तो वो वेस्ट में था, यानि पश्चिम में थ इसके बाद कुछ और चीज़े हैं, इन 6th century BC, चेदी महा जनपत वास लोकेटेड इन modern बुंदेल खंड and its adjacent part, मतलब जो बुंदेल खंड वाला हिस्सा है और इसके आसपास के जो छेतर हैं, वो चेदी महा जनपत के हिस्से थे और इसकी राजधानी शुक्ति मती, शक्ति मत है कि had identify the ancient श्रावस्ती at सहेत महेत, यहां आप देख रहे हैं, अलिक्जेंटर कनिंगम की द्वारा identify किया जाता है जो ancient श्रावस्ती है, at सहेत महेत, today श्रावस्ती, place near Gonda in उत्तर प्रदेश, यह 1861 में इने identify करने का औसर प्राप्त होता है, अलिक्जेंटर कनिंगम ने लेकि अंग्रेजों ने भारत पर आक्रमड किया, आक्रमड क्या किया, धीरे धीरे कबजा किया, एक जटके में आक्रमड करके नहीं मिलाया, लेकिन धीरे धीरे करके यह कबजा जमाते गए, पहले व्यापार करने के लिए आये, और उसके बाद यहां पैर फैलाना शुरू किया और शाशन करने लगे तो निसंदे ही इन्होंने शोशन तु किया है इसमें कोई डाउट नहीं है लेकिन उसके साथ इन्होंने कुछ अच्छा काम भी किया है यह सब अंग्रेज ही हैं और आप देख रहे हैं कि यह आजादी का समय नहीं है यह गुलामी का समय है उस समय देख गुलाम था उसके समय में यह लोग यहाँ पर आर्कियोलाजिकल इन्वेस्टिकेशन करते थे खोजबीन करते थे और यहां की जो पुरातत्व सामागरी थी यहां का जो एतिहासिक विवरण था उसको जमीन से खोद कर निकालने का पहला काम यह अंग्रेजों नहीं शुरू किया था इस तथे को हमें स्विकार करना चाहिए जैसे हडपा और मोहन जोदलो इतना गर्व के साथ हम सिरूंचा करके उनका नाम लेते हैं कि यह हमारी नगरी यह सभेता है लेकिन असलियत क्या है कि इसकी शुरुवात अंग्रेजों नहीं की थी मतलब बनाने का क काम नहीं उसे खोजने का काम नहीं तो वहां तो ऐसे ही वो जमीन के अंदर दबा हुआ था और वहां के जो अंजान मजदूर थे उन्होंने खोद कर इटा निकालना शुरू कर दिया था वो तो बाद में वहां पर जो अंग्रेजी इतिहास कारे वो पहुंचते हैं और पह इसे श्रावस्ती के नाम से जाना जाना चाहिए इसके बाद आप यहां देख रहे हैं कि अंगुत्तर निकाय और जैन टेक्स्ट भगवती सूत्र द अशक और अश्मक अश्मक को ही अशक के नाम से भी जानते थे वास लोकेटेड बिडबिन्द गोदावरी और नर्मदा अश्मक महा जनपत पाया जाता था और इसकी जो राजधानी यह वो पैठन या प्रतिष्ठान पूरी के नाम से जानी जाती थी इसे हमने देखा इसके बाद कालपी टाउन के बारे में आप पीछे देखी चुके है इसका प्राचीन नाम कालप्रिय था और यह है कहां पर तो यह जालौन डिस्टिक में है यूपी का यह जालौन डिस्टिक है वहाँ पर यह सिचुएट करती है और यह किनारा है यह अमुना निदि का During ancient time period ये कालपरिये के नाम से प्रसिद्य थी और बाद में बिगड़ती बिगड़ती इसका नाम कालपी हो जाता है ये कुछ हमने देखा और यहाँ पर राजा जो था वो वसुदेव था वसुदेव नाम का राजा यहाँ पर शाशन करता था ये चौथी शताब्दी के बाद कही जा रही इसके बाद जो अगला है वो कंठक डानिस्टी है या कंठक डानिस्टी से कहा जाता है यहाँ पर इसके बारे में कहा जा रहा है कि इसका जो लास्ट रूलर था वो हरसिम्हा देव था He was a great patron of art and literature मतलब वो कला और साहित्यका काफी ज्यादा पुजारी या अनुयाई था He was the pro founder of panji system यह जो panji system है इसका यह pro founder कहा जाता है मतलब पूर संस्थापक कहा जाता है हलांकि इसे प्रॉपर तरीके से डिवलप करने का काम यह बाद में होता है The famous historical physician Jeevak Contemporary of Lord Buddha was related to the court of Bimbisar Bimbisar जो कि हर्यक वंश का संस्थापक कहा जाता है उसके राजदर्बार में Jeevak नाम का एक राजवैद था जो कि उसका physician था और वो चंडप्रद्योत के उपचार के लिए इसे उनके दर्बार में भेंजता है जो कि अवंती के राजा रहते है और ये काफी महान था उससे में मतलब काफी famous था Bimbisar had sent Jeevak वही चीज़े कही गई है To the state of Avanti King Chandpradhyot for medical service उसकी medical service यहाँ पर पसंद की जाती है मतलब जो अजाद शत्रू होता है वो माव कीजेगा जो Bimbisar होता है वो इन्हें जीवक को भेजता है यहाँ पर Chandpradhyot के उपचार के लिए Chandpradhyot जो है यह उस समय पीलिया यानि जॉंडिस से ग्रसित रहते हैं और Bimbisar के यह जो दूद होते हैं मतलब यह इनके physician भी रहते हैं और दूद भी रहते हैं यह वहाँ जाकर अपना उपचार करते हैं उन्हें medicine वगरे देते हैं और वो ठीक हो जाते हैं तो ऐसी यहाँ पर जब इस्थितियां होती हैं तो दोनों के बीच में मित्रता हो जाती है मतलब मगत सामराज जी और जो अवंती के राजा है उनके बीच में जो friendship है वो create होती है यह चीजे हैं इसके पाद कुछ और बाते कही गई है बिम्पिसार said to be the first and most powerful emperor of हर्यक dynasty who was also the real founder of Magad Empire आपने यह देखा कि Magad Empire जो है वो पहले से ही है मगत का उदय इससे काफी समय पहले ही हो चुका है माभारत काल में भी इसका जिक्रिप्राप्त होता है हर्यक बंश तो बाद में आता है पहले यहाँ पर जो ब्रिहदरत का बंश है हो शाषन करता है उससे भी पहले इसका नाम वसुमती रहता है बाद में ब्रिहदरत का शाषन होता है और उसका जो बेटा है जरासंद, वो महाभारत काल में उलिखित किया गया है और उसके बाद इसका जो अंतिम रूलर होता है, वो रिपुन्जय होता है रिपुन्जय के बाद यहां पर बहुत समय तक छोटे छोटे राजवंश जो कभीलाई होते हैं वो शाशन करते हैं उसके बाद अंत में हर्यकवंश आकर यहां कभजा कर लेता है कहने का मतलब यह है कि बिंबिसार का यहां पर अधिकार हो जाता है तो यह सब हमने देखा अब इसके बाद कुछ और चीज़े हैं हीवाज आलसो कार्ड सर्वत छत्रां तक यहां पर बिंबिसार के संदर में कहा जा रहा है और उसके बाद फिर नंद डैनिस्टी के बारे में कहा गया है तो बिंबिसार यानि हर्यकवन्ष और उसके बाद अंद राजवन्षों के बाद एक क्रम से अगर हम अंत तक देखे तो नंद डैनिस्टी का यहां पे शाशन होता है यहां तक मगत राजवंच जो है वो एक क्रम से मतलब बिना किसी परिवर्तन के चलता है हलां कि राज जी की जो विस्तारवादी नीतिया है वो लगातार चलती है लेकिन परिवर्तन कुछ खास नहीं होता परिवर्तन कहा पर होता है, जो Mauryan Empire स्टार्ट होगा, वहां से होगा चंदरगुप्त Maury के समय से, तो जो नंद डैनिस्टी है उसके बारे में कहा जा रहा है पहले तो शिशुनाग डैनिस्टी और उसके बाद जो नंद डैनिस्टी है वो आती है और यहाँ पर यह मगद पर शाशन करते हैं महापद्मिनंद यहाँ का सबसे प्रतापी शाशक होता है नंद डानिस्टी का और यह इसका founder भी कहा जाता है वास्तविक founder इसका अन्य नाम अगर आप देखिएगा तो उग्रसेन के नाम से भी इसे जानते हैं इसकी उपादियों के तौर पे इसे एक राट चक्रवरती समराट इसके अलामा सर्व छत्रां तक दूसरा भारगव या दूसरा परषराम भी कहा जाता है इस प्रकार के उपादियां इसे दी गई हैं रहता है इसके बाद कुछ चीज़ें यहां मोटे अच्छरों में दी हुई है इसको देख लीजे अकार्डिंग टू बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट दू रूलर अप मगद यहां पर जो बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट हैं मतलब जो अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र हैं उसके हिसाफ से मगद के रूलरों को देखा जाए तो इसमें हर्यक डैनस्टी जिसका की दूसरा नाम अगर आप देखें तो पित्र हंता डैनस्टी भी कहा जाता है क्यों कहा जाता है क्योंकि बिम्बिसार की हत्या करके उसके बेटे अजाद शत्रु ने गर्दी पर कबजा किया था और उसके बाद अजाद शत्रु की हत्या करके उसका जो बेटा है उदैंग वो यहां पर कबजा करता है तो इस प्रकार से अपने पिता को मार कर साशन हास ये हमने देखा, बिंबिसार को एक क्रम से देख लीजे, इन जैन लिटरेचर, जो जैन साहित है, उसमें इसकी टाइटिल श्रेडिक के नाम से मिलती है, इसे श्रेडिक के नाम से भी जानते है, बिंबिसार expended the dynasty through victories and material relation, बिंबिसार ने दोनों ही तरीकों से अपनी dynasty का पूरा इसमें पहला विवाह अगर देखा जाएं तो ये चेलना नाम की एक राजकुमारी से विवाह करता है, जो कि चेतक की बहन रती है, ये लिचशवी Republic का राजा होता है ये चेतक, उसकी बहन है चेलना, उससे विवाह करता है, जो सेकेंड मेरिज इसकी है वो महा कोशला से होत इन्टू किंगिडम आप मगत बिम्बिसार जो है वो अंग महा जनपद को जो कि किसी समय में स्वतंदर राज्ज रहता है और ब्रहमधत के अधीन रहता है और उससे पहले यहां अंगराज करण का शाषन रहता है तो इसको मगत सामराज्ज में विलाय कर लेता है मतलब इसी क रोग है ये अवंती के राजा चंट प्रद्योत को हो जाता है और उनके ट्रीटमेंट के लिए ये अपने फिजीशियन जिसका नाम जीवक है उन्हें भेजता है अब यहां देख लीजे इसका जो मर्डर है वो इसके बेटे अजाद शत्रू के द्वारा हो जाता है इतना हमन इस फादर एंड सेट अन्द त्रों इसने अपने पिता को मार डाला और सिंहासन पर बैढ गया इसका निकलेम था कुणिक इसे कुणिक के नाम से भी जानते थी और ये जो कुणिक नाम है ये कहां पर मिलता है ये भी जैन लिटरेचर से ही प्राप्थ होता है जैन ग्रंद तो दोनों ही यहाँ पर मगद इंपायर में मर्ज हो जाती है अब यहाँ पर यह दो नए प्रकार की हथियारों को इस्तिमाल करता है कुछ युद्ध छेत्र में भी यह प्रगती करता है उसका यहाँ उलेख है और यह दोनों जो वेपन्स हैं यह वर्तमान में अगर जो आधुनिक टेकनलोजी है उस संदर में देखे जाए तो एक तो टैंक जैसा होता था और दूसरा जो है वो तोप जैसा होता था जैसे तोप से गोले दागी जाते हैं वैसे ही यह पहले की समय का महाशिला कंटक के नाम से जाना जाता था महाशिला कंटक में एक यंत्र होता था जिसके अंदर चट्टानों के टुकडे भरे जाते थे और किसी माध्यम से उन्हें बाहर की और प्रक्षेपित किया जाता था तो जिस ओर भी गिरते थे उते तबाही लाते थे मतलब विनाश करते थे तो यह तोप के समान काम करता था और उसी प्रकार से एक टैंक नुमा संरशना वाला वेपन होता था जिसे की रथ मूसल कहा जाता था तो यह टैंक की तरह काम करता था? मतलब दोनों ही जो यहाँ यंत्र होते थे उनका काम प्रक्षेपास्तर का होता था इसी क्रम में आगे चलते हैं मतलब इसने जो दो नए वेपन्स यूज किये हैं वो कहां किये हैं वज्जी संग के खिलाब जो वार हुई थी मतलब बैटल हुई थी उसमें इनका ये इस्तिमाल करता है और वहाँ पर जीत भी हासिल करता है इस प्रकार के आधुनिक जो उपकरण है उनका यूज करके और जो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल है चार टोटल हुई है बुद्धिस्ट काउंसिल तो उसमें जो पहली बाली है वो इसी के समय में इसी के रूल में आयुजित होती है और इसकी हत्या इसके पुत्र उदैन के द्वारा कर दी जाती है यहां ध्यान देने योगी बात है कि उदैन और उदैन ये दो राजा है उदैन जो है इसका संबंध हर्यक डैनस्टी से है जबकि जो उदैन है उसका संबंध वच्छ के राजा के तोर पे देखा जाता है इसके बाद उदैन को देख लीजे इसका जो अन्य नाम था उसमें इसे उदैभद्र के नाम से भी जानते थे निकनेम के तोर पे इसने क्या किया? पाटली पुत्र नाम का जो शहर है उसको बसाया और यह पाटली पुत्र प्रजेंट ए मतलब वर्तमान समय में पटना के नाम से जाना जाता है और यह उस समय कैपिटल थी और वर्तमान में भी कैपिटल है उस समय ये पूरे मगत साम राजी की कैपिटल हुआ करती थी और आज की समय में ये बिहार राजी की कैपिटल है मतलब राजग्रिह से पाटले पुत्र की और राजधानी इस्थानांतरण करने का shift करने का जो काम है वो उदैन के त्वारा किया जाता है गंगा और सोन नदियों का जो संगम होता है वहाँ पर इसे इस्थापित किया जाता है और जो बुद्धिस्ट text है उसमें इसे पित्रहंता के नाम से जानते हैं और इसने जैन धर्म को फालो किया था यह पूरी तरह से जैनिज्म को फालो करता था शुरुवाती दौर में नहीं बाद में बाद में यह जैन धर्म की ओर चला जाता है शुरुवात में तो यह मार काट और हत्या में विश्वास करता है तो अहिंसावादी जो धर्म है इससे दूर रहता है इसके बाद देख लीजे मतलब किसी ने खंजर की सहायता से से मार डाला किसने मारा यह पता नहीं है मतलब कोई शड्यंत्रकारी इसकी हत्या कर देता है यहाँ पर मारने वाले का नाम अग्यात है इसके बाद इसके जो बेटे होते हैं वो कुछ समय तक रूल करते हैं बट सून देख पीपल चूज टूज टुथवर्दी आमात्य शिशुनाग ऐस दियर किंग और शिशुनाग डैनस्टी वाज लेटर इस्टैबलेशन मगद मतलब कुछ समय तक तक तो इसके जो उत्रादिकारी होते हैं वो रूल करते हैं लेकिन वो उतने योगिय नहीं रहते हैं तो इन सब के बाद में जो शिशुनाग वन्ष है उसका प्रारंभ होता है और शिशुनाग डैनस्टी की शुरुवात करने वाला जो रूलर था वो खुद शिशुनागी था ये इसका प्रथम शाशक माना जाता है मतलब यहाँ पर जो ये उदैन है इसके उत्तरादिकारी इतने जाता निरंकुष और अत्याचारी होते हैं जनता तंग आ जाती है और जनता यहाँ बगावत करती है और बगावत के चलते उन्हें गद्धी छोड़कर हटना पड़ता है और इसके बाद जो आमाति होता है शिशुनाग वो आकर यहां गर्दी पर कबजा कर लेता है और एक स्थाई शाषन की स्थापना करता है इस तरीके से हमने देखा ये उस समय बनारस का उपराजा हुआ करता था मतलब काशी में ये रूल करता था एक तरह से वहां का गवर्नर था और स्थिती का लाव उठा कर ये मगद का राजा बन जाता है और करीब करीब 100 साल की जो प्रतिस परधा चल रही थी यानि कम्टीशन चल रहा था अवंति और मगद सामराजी के बीच में उसको भी ये समाप्त करता है इस प्रकार से जीत का श्रे लेता है और अवंति को मगद सामराजी में मिला लेता है ऐसे ही वज्जीयों के उपर भी एक कंट्रोल इस्थापित करता है ये सब चीजें हमने शिशुनाग के बारे में देखी तो आईए देखते हैं शिशुनाग डैनिस्टी को फाउंडर इसका शिशुनाग था फ्रम 412 बीसी टू 394 बीसी ये जो इनका समय है वो दिया हुआ है यानि 412 इसापूरु से लेकर 344 इसापूरु इस में एचीवमेंट वही चीज है मतलब अवन्ती किंगड़म को इसने कांक्वेर किया और उसके बाद अपने किंगड़म में यानि मगद में मर्ज कर लिया ये शिफ्टेट अपर क्या होता है वैशाली की तरब जो कैपिटल है उसको शिफ्ट किया जाता है पाटली पुत्र से यहाँ वैशाली की और कैपिटल शिफ्ट हो जाती है आपने देखा है कि उदईन ने सबसे पहले पाटली पुत्र को एक नगर के रूप में डेवलब किया और उसके बाद वही पर कैपिटल को शिफ्ट किया था काकवर्ण या कालाशोक एक ही आदमी का नाम है दोनों दो चीज नहीं अब यहाँ देखिए इसने फिर वही उल्टा काम किया मतलब शिफ्टनाग के द्वारा जो राजधानी का चेंज किया गया था ट्रांसफर उसको इसने रद कर दिया और वापस अपनी जो कैपिटल है उसको पाटली पुत्र को बनाया क्योंकि पाटली पुत्र स्ट्राटिजिकल वे में काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती थी महत्व रखती थी और इसलिए यहाँ राजधानी बनाने के लिए वो उप्यूक्त थी सेकंड बुधिस्ट काउंसिल वाज ओर्गणाईज दूरिंग हिस रिजन और इसी के सवय में जो दूसरी बहुत संगीत है यानि सेकंड बुधिस्ट काउंसिल है वो ओर्गणाईज होती है अकार्डिक टू हर्ष चरित यहाँ पर जो हर्ष चरित है जो के बाण भट्ट के द्वारा लिखा गया है इसमें ये कहा गया है कि महापत्म नंद जो है ये काला शोक को मार डालता है काला शोक की हत्या कर देता है नंदिवर्धन, महा नंदिन ये सब जो है ये लास्ट रूर होते हैं शिशुनाग डैनिस्टी के मतलब शिशुनाग डैनिस्टी का इसी प्रकार से अंत हो जाता है काकवर्ड की मृत्यु के बाद उसके दस पुत्रों ने शाशन किया था ऐसा कहा जाता है काकवर्ड यानि काला शोक और इसमें से नंद वर्धन या नंदी वर्धन और इसके अलावा पंचमक ये सब मुख्य थे पंचमक को धोखे से मार कर जो महापद्म नंद है वो नंद वंश की स्थापना करता है और कुछ लोग ये कहते हैं कि काकवर्ड को मारने में भी उसी का हाथ था तो ये चीजें हमने देखी तो इसके बाद का जो क्रम है उसमें हम देखेंगे नंद डैनस्टी को अब धीरे धीरे हम लोग मौरियन इंपायर के और बढ़ रहे हैं लेकिन उससे पहले नंद डैनस्टी को देखना आवश्यक है देखें दोस्तों नंद वंश जो है ये पहला ऐसा राजवंश था जिसने बिंबिसार के द्वारा जो तैयार की गई फाउंडेशन थी उसके उपर एक बड़ा मगत सामराज्य खड़ा किया था और इसमें सबसे बड़ा योगदान था महापद नंद का जिसे कि उत्तर भारत का पहला महानैतिहासिक सम्राट कहा जाता है मतलब ये एक तरह से great emperor के तोर पर उभरता है और इसे कली का अंश, इसके अलावा से सर्व छत्रांतक की नाम से जानते हैं, छत्रांतक का κα मतलब क्या, छत्रयों का अंश करने वाला एक राट कहा जाता है, और खारवेल का जो हाथी गुमफा अविलेख है, कलिंग का राजा था खारवेल, जो कि चे दिवंश्त से संब्ध रखता था तो उसके हाथी गुंफा विलेक से संकेत प्राप्थ होता है कि कलिंग पर इसने जीत हासिल की थी और वहां पर कैनाल्स खुदवाई थी इस प्रकार का उलेक प्राप्थ होता है तो यह सब चीजें यहां दी वही अब देखिए महापद्मनंद लेट फाउंडेश प्राप्थ होता है पुराणों में इस नाम से संबोधित किया गया है अब देखिए मतलब इनकी जो माता थी वो वैशी थी और जो पिता थे वो क्या थे एक शूद्र थे ऐसा इसमें कहा गया है यह जैन टेक्स्ट का ब्योरा है अकारडिंग टू पुराण पुराण के हिसाब से अपार्ट और कली इसे कली का अंश कहा जाता है इसके अलावा सरव छत्रांतक कहा जाता है तो नाम का आर्थ दिया हुआ है उसको आप देख सकते हैं सरव छत्रांतक का मतलब क्या सभी जितने भी छत्रिये हैं उनको डिस्ट्राइ करने वाला इसी प्रकार से परशुराम का उतार तो परशुराम के भी जिम्मे वही उपादी प्रशलित है मतलब उन्होंने भी छत्रियों का नाश किया था और इसने भी किया तो इसलिए दू बारे छेत्रों को अपने राज्य में यानि मगत सामराज्य में नंदवंश में विले कर लेता है इसके अलावा सूर से इन मिथिला इस प्रकार के जो छोटे-छोटे करता है कि from the elephant cave inscription यानि वही हाथी गुंफा अभी लेक और खार्वेल वन केंगे इन्फार्मेशन अबाउर दे कलिंग कान्वेस्ट ऑप महापदनन्द की उसका उल्लेक हमें खार्वेल के हाथी गुंफा अभी लेक से मिलता है और इसमें ऐसा कहा गया है कि चोल, चेरो और पांडे राज्यों को इसने अपने अधीन तो किया था लेकिन उसके बाद वहाँ शाषन करने की इच्छा इसके दिमाग में नहीं होती है तो सिर्फ हरा कर छोड़ देता है बाकी जो कलिंग वाला छेत्र है वहाँ पर अपना कुछ प्रशासन स्थापित कर करता है और उसी के चलते कैनाल्स को खुदवाता है और वहाँ सिचाई की व्योस्था करवाता है तो यह सारी चीजे प्राक्त होती है इसके बाद पाडिनी के बारे में कहा गया है जो कि व्याकरणाचारे थे यह महापद्मनंद के मित्र थे तो आप समझ सकते हैं कि इतना विद्वान व्यक्ति अगर किसी राजा का मित्र हो रहा है तो वो राजा खुद भी विद्वान होगा तभी वो दूसरों का सम्मान करेगा तो इसलिए दोनों ही यहाँ पर उतक्रिष्ट कोटी के विद्वान थे इसके बाद घनानंद को देख लीजे इन्हें धनानंद भ प्राप्थ होता है और इसके समय में अलेक्जेंटर इन्वेडे इंडिया अलेक्जेंटर ने भारत पर आक्रमण किया यानि सिकंदर का भारत पर आक्रमण होता है इसी के समय में मतलब यह जो नंद डैनिस्टी के रूलर है अधिकांशिस में से जो है वो जैनिस्म को फालो करते हैं और सिर्फ इतने ही नहीं मगत सामराजी में इससे पहले भी जैनिस्म का काफी बोल बाला रहता है अशोग के समय में यहां बुद्धिज्म आकर घुज जाता है उससे प मार कर मौरे डैनिस्टी की स्थापना करने वाला जो चक्रवर्ती राजा है वो चंद्रगुप्त मौरे बन कर उभरता है इसे जनता का पूरा सपोर्ट इसलिए होता है क्योंकि जनता धनानंद के अत्याचारों से उप चुकी रहती है जो मनमाना टैक्स वो जनता से वसूल रहती है और यहां आचारे चाडग के और चंद्रगुप्त मौरे का पूरा सपोर्ट किया जाता है यहां तक हमने मगध इंपायर को देखा और उसमें अलग-अलग जो डैनिस्टी एक के बाद एक आती है उन्हें देखा अब इसी क्रम में जो ग्रीक इन्वेशन है उसको क्या इंपेक्ट यहां पड़ता है यह दोनों ही बातें जाननी आवश्यक है लेकिन वो अगले वीडियो लेक्चर में और तब तक के लिए नमस्कार